Thanks to web three technologies, जहां पे गेम डेवलपर्स को इतनी अमेजिंग फ्रीडम मिली है कि उन्होंने कुछ ऐसे अमेजिंग P2E games बनाए हैं जो एनएफटी ड्रिवन है, जिनको Crypto Games भी बोला जाता है, जिनकी वजह से आप ना तो सिर्फ गेम खेल सकते हैं बल्कि काफी सारा पैसा भी कमा सकते हैं।
It's not a game. It's a rich thing.
P2E games के जरिए प्लेयर्स इन गेम एसेट्स कमा सकते हैं, इन गेम एसेट्स को ओन कर सकते हैं, जैसे कि स्किन्स, वेपन्स हैं, एसेसरीज हैं, टोकन्स हैं, करेंसीज हैं और भी काफी सारी चीज जिसके बारे में इस वीडियो में डिटेल में बात होगी। मतलब बोलने का मतलब यह है कि ये सारे के सारे एसेट्स जो आप ओन करते हैं, इनके जरिए आप काफी ज्यादा फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स पा पाएंगे। कैसे होगा वो सब वो बताता हूं, पर उसके पहले ये बता दूं कि मैं हूं अखिल Paisa Waisa से। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लेना, क्योंकि you will get to see amazing videos related to each and everything जो आपको हेल्प करेगा टू मेक मनी ऑनलाइन। और हाँ, बिफोर I miss, हमारा एक नया चैनल है जिसका नाम है your NFT बडी, जहां पे आपको रेगुलर एनएफटी रिलेटेड वीडियोस मिलेंगे, प्रैक्टिकल वीडियोस रिसर्च वाले, जहां पे आपको अपकमिंग एनएफटी प्रोजेक्ट के बारे में पता लगेगा, क्या आपको मिंट करना चाहिए, क्या मुझे लगता है, क्या मेरे रिकमेंडेशंस हैं, क्या क्या आपके लिए बेस्ट एनएफटीज रहेंगे जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, and everything practical related to NFT world. तो अगर आप लोग उस चीज में इंटरेस्ट रखते हैं, मिस नहीं करना चाहते हैं, तो उसका जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर मिल जाएगा। Go and subscribe, new video coming in on that channel very very soon. हाँ जी भैया, तो सबसे पहले ये बात करते हैं कि what are P2E game, play to earn games. अब क्योंकि हम यहाँ पे NFT driven P2E games की बातें कर रहे हैं, तो ये डेफिनेटली बेस्ड होगा ब्लॉकचेन के ऊपर, जहां पे हर एक प्लेयर जो उस गेम को यूज करता है उसको मिलेंगे काफी amazing rewards, which will definitely be digital assets, जो होंगे NFTs, character skins, accessories, cryptos, इन सारे फॉर्म में। अब ये सारी चीजें आपको मिलेगी कैसे? ऑफ कोर्स आपको गेम यूज करना पड़ेगा, अलग अलग गेम के अलग अलग तरीके होंगे, कहीं पे आपको कोई लेवल पूरा करना होगा, कहीं पे आपको कोई कंपटीशन में पार्ट करना होगा, कहीं पे आपको सिंपली उसको खेलना है और जीतना है। अलग अलग गेम के अलग अलग बेसिस होते हैं और बहुत ही ज्यादा ऑब्वियस सी बात है, जितना ज्यादा खेलोगे उतना ज्यादा जीतोगे। पर जैसा मैंने आपको बताया, ये ब्लॉकचेन बेस्ड होते हैं, यानी ये कुछ ईथ बेस होंगे, कुछ सोलाना बेस्ड होंगे, कुछ टेजोस बेस्ड होंगे, कुछ एडा बेस्ड होंगे, ऐसे काफी सारे क्रिप्टो करेंसीज हैं, अलग अलग ब्लॉकचेन्स हैं जिनके ऊपर आपके P2E games base हो सकते हैं। तो क्योंकि ये ब्लॉकचेन के ऊपर है इसलिए ये डिसेंट्रलाइज्ड होंगे, यानी कि ये कलेक्टिवली कंट्रोल्ड होंगे by the game developers and all the players, जिसका सीधा सीधा मतलब यह है कि हर एक साइड से वैल्यू एडिशन होने वाला है। जितने ज्यादा प्लेयर्स इस गेम को खेलेंगे उतनी ज्यादा वैल्यू ऐड होगी बाकी प्लेयर्स के लिए, और उसी के साथ साथ ऑफ कोर्स डेवलपर्स के लिए भी वैल्यू ऐड होगी। चलो ये तो पता लग गया P2E games होते क्या हैं, पर अगर आप लोगों को एक P2E game चाहिए तो आपको वो मिलेगा कैसे? बहुत ही सिंपल सी बात है, काफी सारे P2E games हैं जो एनएफटी बेस्ड होते हैं, जहां पे आपको एनएफटी खरीदने के बाद में ही, एनएफटी मिंट करने के बाद में या सेकेंडरी प्लेटफॉर्म से खरीदने के बाद में ही एक्सेस मिलता है। Then you can play it and you can earn rewards. वहीं पे काफी सारे games ऐसे भी हैं जो आपके पास में प्ले स्टोर पे या ऐप स्टोर पे आपको इजीली अवेलेबल मिल जाते हैं, एनएफटी बेस्ड होते हैं, जहां पे आपके लिए सब कुछ फ्री है, आपको फ्री में डाउनलोड करना है, आपको वहां पे इनिशियल इन्वेस्टमेंट कुछ नहीं करना है, and things are as easy it is. पर ऑफ कोर्स जो nft वाला जो पार्ट है उसमें चीजें और ज्यादा इजी हो जाती हैं। इन चीजों के बारे में मैं आपको your NFT बडी वाले चैनल में डिटेल में बताने वाला हूं बहुत जल्दी, तो make sure you are subscribing to that channel, link in description. What are some of the most popular play to earn NFT based games? देखो ये जो लिस्ट है ये काफी लंबी है और यहाँ डेफिनेटली मैं कुछ को इंक्लूड करके ये नहीं करना चाहता कि भाई यही ऑप्शंस हैं। ऑफकोर्स मैं यहाँ पे कुछ नाम ले रहा हूं, पर इनके साथ में भी काफी सारे और भी ऑप्शंस हैं जो आपके लिए डेफिनेटली वर्थ कंसिडरेबल होने चाहिए। इसके लिए आपको रेगुलरली रिसर्च करना पड़ेगा, क्योंकि क्रिप्टो और एनएफटी की दुनिया में आपकी रिसर्च ही आपको जिता सकती है। किसी दूसरे की बात सुन के भरोसा मत करना, always do your own research, D Y O R. अब यहाँ पे कुछ काफी पॉपुलर नाम है जैसे कि Gods Unchained, Decentraland, Silks, axie infinity, Splinterlands और भी काफी सारे नाम है जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में कुछ और नाम मेंशन करके दे दूंगा, और बाकी जो डिटेल्स है रेगुलरली अपडेटेड नए games हैं वो आपको your NFT बड़ी वाले चैनल पे मिल जाएगा बहुत ही जल्दी। अब एक सवाल जो डेफिनेटली मेरे दिमाग में आया था जब मुझे play to earn NFT based games के बारे में सबसे पहले पता लगा था, वो ये था कि भाई ये कोई नया कॉन्सेप्ट तो साउंड नहीं कर रहा, यानी कि कोई आप पर्टिकुलर चीज खेलेंगे आपको वहां पर डिजिटल एसेट्स मिलेंगे या फिर आपको पैसा मिलेगा, ये सभी चीजें कोई नई बात तो नहीं है। काफी सारे एप्लीकेशन और games ऐसे हैं पास में भी और प्रेजेंट में भी जो आपको ये सभी चीजें देते हैं। पर यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ट्रांसफरेबल। अगर आप एक स्पेसिफिक एग्जांपल की बात करें, मान लो जब आप पबजी खेलते थे तब आपके पास में आपको यूसीज मिलते थे, जैसे जैसे आप गेम खेलते थे आपको काफी सारे स्किन्स मिलती थी, काफी सारे वेपन की स्किन मिलती थी, आपके अटायर की स्किन मिलती थी, काफी सारे ऐसी चीजें थी जो आपको रेगुलरली मिलती रहती थी। पर क्या ये चीजें ट्रांसफरेबल थी? नहीं। क्या इन चीजों से आपको फाइनेंशियल रिवॉर्ड मिलता था? नहीं। वहीं पे अगर हम NFT based P2E games की बात करें, अगर हम इसी चीज को उस चीज में कन्वर्ट करें तो यहां पे पबजी के यूसी आप दूसरे को बेच सकते हैं अपने खुद के अकाउंट से ऑफिशियली। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो this is NFT based P2E game. अगर आप अपने जो क्लोथ की स्किन है या फिर जो गन की स्किन है, वेपन की स्किन है, इन सभी चीजों को दूसरे को ट्रांसफर कर पाएंगे फॉर सम रिवॉर्ड, एक्सचेंज कर पाएंगे, then it makes sense. अगर आप ये चीजें नहीं कर पा रहे हैं तो this is not exactly P2E games based on NFT platforms. तो यहां पे क्लियर डिफरेंस है आपके फाइनेंशियल रिवॉर्ड का, ट्रांसफरेबल डिजिटल एसेट्स होने का। हाँ, मैं ये चीज तो डेफिनेटली आपको बताना चाहूंगा कि आपको रेगुलर बेसिस पे मेरे साइड से रिकमेंडेशंस, रिसर्चेस और काफी सारे ऐसे अमेजिंग इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी जो आपको हेल्प करेगा to be able to knowing some new amazing NFTs जिनमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, P2E games जो आपको पॉसिबली खेलना चाहिए, इन्वेस्ट करना चाहिए। और उसी के साथ में एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके लिए जानना, वो ये है NFT based P2E games का फ्यूचर क्या होगा। देखो ये चीज बहुत ही ज्यादा ऑब्वियस है, अगर आप न्यूज में भी सर्च करके देखेंगे this industry is growing at a very very fast pace. अगर मैं 2021 के लास्ट छह महीनों की बात करूं तो it generated more than four and half billion dollars in revenue, जो एक काफी ह्यूज अमाउंट है फॉर दिस इंडस्ट्री. वहीं पे अगर आप लेटेस्ट एक्विजिशंस और चेंजेस की बातें करें, जैसे कि फेसबुक बन गया है मेटा, माइक्रोसॉफ्ट ने एक्टिविजन ब्लिजर्ड को एक्वायर कर लिया, यूबीसॉफ्ट ने क्वार्ट्ज नाम के एक एनएफटी मार्केट प्लेस को लॉन्च किया। तो इन सभी चीजों से ये डेफिनेटली इंडिकेट होता है how serious gaming companies, gaming developers, gaming giants are about blockchain and this industry. कुछ महीनों पहले जस्टिन कैन, जो वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म ट्विच के को फाउंडर हैं, उन्होंने ट्वीट किया था, NFT games are better for players and for game developers. Like the free to play revolution changed gaming, so will blockchain. The games of the future will be fully robust with open and programmable economies. इस चीज से डेफिनेटली इंडिकेट होता है that people are actually getting serious about blockchain based P2E games. अब मुझे डेफिनेटली ये नहीं पता है कि ट्रेडिशनल गेमिंग पूरा का पूरा टेक ओवर हो जाएगा विद P2E गेमिंग, क्योंकि ऑफ कोर्स आपका टाइम पास भी इंपॉर्टेंट होता है। हर एक चीज को आप पैसे में तोल नहीं सकते हैं, हर एक चीज में आप पैसा कमाने का नहीं सोचते हैं। काफी सारी चीजें सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए भी होती है। तो इसलिए मुझे लगता है traditional gaming will be there, but P2E gaming is definitely the future and everyone, a lot of people, a lot of serious gamers will get into it, because अगर आपको आपकी स्किल के साथ साथ पैसा भी कमाने को मिल जाए, so why would you not take it seriously and start earning your livelihood with the same thing. तो मैं इस वीडियो को इसी क्वेश्चन के साथ में खत्म करना चाहूंगा कि आपको क्या लगता है what will be the future of blockchain based P2E gaming.